दोस्तों, अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी की प्रॉब्लम है, यानी कि आपको बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, या फिर जुकाम की प्रॉब्लम है, या फिर आपके छाती में यानी कि सीने में कफ जम गया है, तो मात्र इस सिंपल से नुस्खे को यूज कर लेना, आपको देन देयर आराम मिलेगा। यानी कि अगर आपने इस नुस्खे को यूज किया तो आपको मात्र पाँच मिनट में आपकी खांसी में आराम मिलेगा, या फिर आपके जुकाम है तो जुकाम में आराम मिलेगा, या फिर आपके छाती में कफ जमा है तो उसमें भी आराम आपको मिलेगा। तो यहाँ पे नुस्खा तैयार करने के लिए आपको लेना होगा ये हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर को आपको ना तो रोस्ट करना है, ना तो इसे भूनना है, कुछ नहीं करना है। और दोस्तों, ये जो हल्दी पाउडर होता है ये एंटीबायोटिक की तरीके से काम करता है, ये तुरंत खांसी को ख़त्म करेगा। तो आपको बस कुछ नहीं करना है, आपको लेना है एक चम्मच हल्दी पाउडर, यानी कि एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा सा भी बना करके इसको रख सकते हो। तो चलिए मैं आपको नुस्खा तैयार करके दिखाती हूँ। दोस्तों, एक आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। इससे होगा ये जो नई वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा मात्र एक सेकंड में। तो यहाँ पे नुस्खा तैयार करने के लिए आपको लेना होगा एक कटोरी। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी ले ली है। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। ये देखिए, एक छोटा चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर ले लिया है। अब इसके बाद में हमें क्या करना है, इसमें डालना है शहद। शहद यानी कि हनी। तो हम इसमें शहद थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, क्योंकि हमें जब इसका हम पेस्ट बनाएंगे तो देखेंगे अगर बहुत ज़्यादा गाढ़ा पेस्ट है तो हम इसमें और भी हनी डाल देंगे। दोस्तों, ये जो शहद है ये भी हमारी खांसी में बहुत फ़ायदा करता है, हमारे जुकाम में फ़ायदा करता है और हमारे कफ को भी पिघला करके बाहर निकाल देता है। तो इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे, इसका एक पेस्ट बनाएंगे। दोस्तों, ये जो हल्दी पाउडर है, आप देखना अगर आपके छाती में कफ जम गया है तो उसको ये बहुत तेज़ी से पिघलाएगा और बाहर निकाल देगा, जिससे कि आपकी खांसी भी खत्म हो जाएगी। अगर आपके जुकाम है तो जुकाम भी आपका खत्म हो जाएगा। खांसी की वजह से जो गले में इन्फेक्शन हो जाता है, जो फांसें सी उठ जाती हैं, तो वो भी आपका सही हो जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो पेस्ट है, जो गाढ़ा है, इसमें हम थोड़ा सा शहद और डाल देंगे और इसको अच्छे से करेंगे मिक्स। जो मैं ये नुस्खा बता रही हूँ, इस नुस्खे को बड़े लोग भी ले सकते हैं और बच्चों को भी आप इसको दे सकते हैं। ये जो मैंने आपको पेस्ट बताया है, इस तरीके का पेस्ट को बना करके आप किसी भी डिब्बी में भर करके रख सकते हो, ये बिल्कुल भी खराब नहीं होता है। जब कभी खांसी आए तुरंत इसको खा लीजिए, एक दिन में तुरंत आराम मिलेगा आपको।
तो यहाँ पे ये जो नुस्खा आप देख रहे हैं बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब आपको क्या करना है, अगर कोई बड़े लोग खा रहे हैं तो इसमें से एक छोटा चम्मच भर करके, ये देखिए यहाँ पे मैंने चम्मच जो लिया है बड़ा लिया है, लेकिन मैं आपको बता रही हूँ एक छोटा चम्मच भर करके आप इस नुस्खे को खाइएगा। आपको कैसे खाना है, इस नुस्खे को जब आप अपने मुंह में डालेंगे तो आपको इसे तुरंत नहीं निगलना है, ना तो आपसे आपको पानी से निगलना है, ना ही तुरंत निगल लेना है। बस आपको ये करना है, इसको मुंह में रखने के बाद में जैसे आप टॉफ़ी खाते हैं ना, इस तरीके से इसको आपको चूसना है, यानी मुंह में रखिए और इसको धीरे धीरे अपने आप से घुल घुल के अंदर जाने दीजिए। ये जब धीरे धीरे जाएगा तो आपके गले में जो फांसे उठ रही है, जो गले में दाने हो जाते हैं, वो आपका इन्फेक्शन बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि ये जो मलहम टाइप का है ये धीरे धीरे आपके गले में लगेगा, जिससे कि लगेगा, मैंने ये नहीं बता रही हूँ दर्द होगा, दर्द बिल्कुल नहीं होगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन ये जब धीरे धीरे जाएगा तो आपके गले में जो इन्फेक्शन है उसको ये ख़त्म करेगा, जिससे कि आपकी खांसी में तुरंत आपको एक दिन में ही आराम मिल जाएगा। आप किसी बच्चे को दे रहे हैं तो आप उंगली से चटा दीजिए, दिन भर में तीन बार, सुबह दोपहर शाम तीन बार चटाइए। और बड़े लोग भी अगर ले रहे हैं इस नुस्खे को तो सुबह दोपहर शाम तीन टाइम आपको इस नुस्खे को लेना है, एक छोटा चम्मच भर करके। और इसको लेने के बाद में आपको अगर पानी पीना है तो आप गुनगुना पानी ले सकते हो, लेकिन कुछ देर के बाद में, तुरंत पानी ना पिए, ताकि ये जो हल्दी आप खाएंगे ना ये शहद के साथ में, तो ये अच्छे से काम कर सके। तो इसलिए आप तुरंत पानी ना पिए, इसको चूस चूस करके खाइए। आप देखना आपको तुरंत आराम मिलेगा इस नुस्खे से। तो अब मैं आपको बताऊंगी अगला नुस्खा एक और, दोनों नुस्खे में से जो भी आपको नुस्खा पसंद हो उसमें से कोई भी यूज कर सकते हो। तो दूसरा नुस्खा बनाने के लिए आपको क्या करना है, आपको लेना है काली मिर्च। तो काली मिर्च यानी कि ब्लैक पेपर, काली मिर्च क्या करता है, आपकी खांसी को तुरंत खत्म करता है, तुरंत इन्फेक्शन को खत्म करता है। खांसी में ये इतनी जल्दी रामबाण तरीके से काम करता है। और मैं आपको बता दूं, अगर आपके कफ भी जम गया है, जुकाम भी हो गया है, तब भी ये बहुत फायदा करता है। तो आपको करना कुछ नहीं है, आपको लेना है काली मिर्च, इसे आपको ना तो भूनना है, कुछ नहीं करना है, ऐसे ही आप इसको मुंह में डालिए और धीरे धीरे इसको चूस चूस करके आप इसको खाइए। आप देखना आपको तुरंत आराम मिलेगा। तो ये काली मिर्च आपको पूरे दिन में तीन टाइम यूज करना है, आप देखना आपकी खांसी, जुकाम, कफ जड़ से खत्म हो जाएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, दोस्तों से करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।